तो गाइस फाइनली यार एक घंटा लगा करके, एक घंटे ज़्यादा ही टाइम लगा करके मैंने जो माइक्रोस्कोप है जैसे कैसे करके तैयार कर लिया है। कई जगह से इसको फोल्ड करना था, कुछ इस तरीके से फोल्ड होता है ऐसे करके, और ये ऐसे चिपक भी जाता है। इसमें कुछ मैग्नेटिक सिस्टम है, यहाँ पे बड़ी सी ड्राइंग सी बनी हुई है। यहाँ पर ये इसका लेंस है। अब तक ये समझ में तो नहीं आ रहा, लेकिन इधर से जब देखते हैं तो हल्का सा लगता है कि हाँ एक छोटा जैसा कैमरा में लेंस होता है ना, इस तरीके कोई लेंस है। बहुत हल्का यार गाइस कागज है, देखो ये गिरता भी नहीं है, इतना धीरे धीरे जाके गिरता है। और एक स्लाइड बनानी थी कुछ इस तरीके से। अब ये टेस्टिंग के लिए तैयार है। अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो इसके एक साइड आपको जो है क्लियर दिखेगी और जो दूसरी साइड है उसमें बीच में कुछ रखा हुआ है। और वो मैंने स्लाइड प्रिपेयर करी है। ये है प्याज। प्याज को जब ऐसे खोलते हैं तो उसमें यहाँ पे एक छिलका आता है, एक झिल्ली आती है, ये वाली, ये वाली जो झिल्ली होती है इसको प्याज का छिलका या कुछ भी बोल सकते हो। ये जो झिल्ली है इसके सैंपल को मैंने इस स्लाइड में रखा हुआ है। ये देखो आपको दिखे भी गा, इस वाले स्लाइड में, इस वाले में, इधर नहीं है, ये वाला खाली है। और अब इसको लगाना पड़ेगा माइक्रोस्कोप में। और भाई उम्मीदें तो लग नहीं रही, लेकिन यार ये काम करेगा क्या, मतलब सोच के बहुत अजीब सा लग रहा है। और गाइस अगर इसने काम किया तो भाई ये तो बहुत ही खतरनाक चीज हो जाएगी। ठीक है भाई, करते हैं टेस्टिंग। इसको हटाते हैं। ये इसका कवर है जो ऐसे खुलता है, यानी कि माइक्रोस्कोप ऐसे बंद है, जब खोलना हो तो कुछ इस तरीके से खुल जाएगा। और जो स्लाइड है वो इसके अंदर भाई कुछ इस तरीके से इंसर्ट करेंगे ऊपर, और इसको नीचे से आर पार निकाल देंगे जहां तक मुझे समझ में आया है। तो भाई प्याज की झिल्ली इसमें डाल दी है और अब पता नहीं कितना काम करेगा नहीं करेगा। गाइस कागज का माइक्रोस्कोप है, प्याज की झिल्ली के रूप में मैंने सैंपल स्लाइड इसमें रख दी है। तो भाई अब मुझे लगता है लेंस एकदम परफेक्ट पोजीशन में है और देखते हैं कि कुछ दिखता है या नहीं दिखता है भाई। और गाइस ओ तरीकी, ओ वाह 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 गाइस, इसके अंदर जब इसको प्रेस किया इसमें पूरी आंख अंदर तक घुसानी पड़ती है, लेकिन इसके अंदर जो प्याज की झिल्ली है उसके सेल्स, उसकी कोशिकाएं एकदम साफ दिख रही हैं, एकदम साफ। मैंने जो असली का माइक्रोस्कोप होता है बायोलॉजी लैब वाला, उसमें ये प्याज की झिल्ली को डाल के देखा हुआ है। ये थोड़ा सिंपल होता है इसको देखना उस बड़े माइक्रोस्कोप में, लेकिन उसमें भी भाई सेल्स देखते हैं हम, जो कोशिकाएं होती हैं हमारे शरीर में। वैसे जो प्याज की झिल्ली कोशिकाएं हैं जो कि आंखों से नहीं दिखती हैं, वो उस माइक्रोस्कोप में दिखती हैं। गाइज मैं अपने फ़ोन का कैमरा जो है वो ऑन करता हूं आपके सामने। ये मैंने कैमरा ऑन किया, ठीक है, कुछ नहीं आ रहा है इसमें अभी फ़िलहाल। जो है मेरी फ़ोटो आपको दिख रही होगी। और इसमें वीडियो फॉर्मेट ऑन करता हूँ। ये मैंने वीडियो ऑन किया, अभी आप लोग सामने देख सकते हो कि विकास और मोहित हैं। ये है माइक्रोस्कोप, इसके अंदर स्लाइड लगी हुई है। बस मुझे कैमरा को इस पर एडजस्ट करके, ठीक है, ये है इसका होल। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर सेम ही वो है, हमने कोई वीडियो नहीं लगाई गाइज। तो ये मैं इसको इसमें घुसाता हूँ, इसको क्लोज लेके आता हूँ। और गाइज ये देखो पूरा पूरा जो है छेद इस पे के पास आ गया। अब इसको दबाता हूँ और गाइज ये देखो गाइज <laughs> ये है गाइज प्याज की सेल्स। अब मैं अगर दोनों हाथों से या किसी और की हेल्प से इसको एडजस्ट करूं तो और अच्छा दिखेगा। ये देखो जब मैं इसको लाइट में लाता हूं।